Good afternoon dear students. Students आज हम special purpose diodes use start करने वाले हैं। स्पेशल पर्पस डायोड्स में डायोड में हम क्या करेंगे, पीएन जंक्शन डायोड्स के ही कुछ टाइप्स पढ़ेंगे, जैसे कि photo diode, solar cell, light emitting diode यानी कि एलईडी। ठीक है, तो आज हम पढ़ने वाले हैं फोटो डायोड। देखो, सबसे पहले फोटो डायोड की डेफिनेशन सुनना। फोटो डायोड एक पीएन जंक्शन डायोड है जिसको हम रिवर्स बायस में यूज करते हैं। एंड फोटो डायोड का यूज लाइट है उसकी आइडेंटिफिकेशन में, उसकी इंटेंसिटी मेजरमेंट में हम यूज करते हैं। ठीक है, लाइट है वहां पे क्या नाम प्रेजेंट है कि नहीं है, और अगर प्रेजेंट है तो उसकी इंटेंसिटी कितनी ज्यादा है, इसको हम फोटो डायोड से हम क्या करेंगे, मेजर कर सकते हैं। मतलब लाइट का डिटेक्शन कर सकते हैं, लाइट की इंटेंसिटी को मेजर कर सकते हैं, और इस डायोड को हम हमेशा रिवर्स बायस में यूज करते हैं। ठीक है, तो ये फोटो डायोड की डेफिनेशन होगी। तो अब फोटो डायोड है, इसका सिंबल क्या होता है? देखो, फोटो डायोड को हम इस सिंबल से यूज करते हैं। देखो, ये नॉर्मल पीएन जंक्शन डायोड का सिंबल है। ये क्या करेगा, क्योंकि इसके ऊपर जब हम लाइट गिराएंगे तो ये लाइट को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करेगा और इससे ही हम लाइट का आइडेंटिफिकेशन एंड इंटेंसिटी मेजरमेंट कर पाएंगे। तो इस सिंबल को आप ऐसे ध्यान रख सकते हो कि इसके ऊपर हम लाइट गिराते हैं तो लाइट का आइडेंटिफिकेशन होता है, तब इसका हम वर्क सक्सेसफुली हम मतलब इसको हम फिर यूज कर पाते हैं। तो सिंबल ऐसे याद करो, पीएन जंक्शन डायोड है, इसके ऊपर इनसाइड वाले तीन एरो बना रखे हैं, तो ये हो गया अपना फोटो डायोड का सिंबल। अब ये वर्क कैसे करेगा? देखो, मैंने आपको बोला था फोटो डायोड रिवर्स बायस में हम यूज करते हैं, तो मैंने ये एक फोटो डायोड लिया, ये इसकी डिप्लेशन लेयर है, इसको मैंने रिवर्स बायस में कनेक्ट कर दिया माइनस प्लस, इसके साथ में मैंने माइक्रोमीटर लगा रखा है। तो जब मैं इसके ऊपर कोई लाइट नहीं गिराऊंगा तो बहुत कम करंट चलेगा, और हमें पता है कि इसका ग्राफ कुछ ऐसा सा आएगा। फिर जब हमने बाहर से कोई करंट नहीं गिरा रखा, शुरू शुरू में कोई लाइट नहीं गिरा रखी, शुरू शुरू में देखो अगर हम रिवर्स वोल्टेज को बढ़ाते तो धीरे धीरे करंट बढ़ेगा बढ़ेगा बढ़ेगा, फिर एक स्पेसिफिक वैल्यू के बाद में ब्रेक डाउन हो जाएगा। लेकिन हमें ये ध्यान रखना है कि जो हम रिवर्स वोल्टेज लगा रहे हैं वो कभी भी ब्रेकडाउन वोल्टेज तक नहीं पहुंचनी चाहिए, क्योंकि अगर ब्रेकडाउन वोल्टेज लग गई तो एकदम से बहुत ज्यादा करंट चलेगा, जिससे फोटो डायोड डैमेज हो जाएगा, ये जल जाएगा। तो हमको रिवर्स बायस तक, रिवर्स, सॉरी, रिवर्स वोल्टेज तक नहीं पहुंचना, उससे थोड़ी कम ही वोल्टेज लगानी है। तो जीरो से जैसे जैसे रिवर्स वोल्टेज बढ़ाते हैं तो करंट की वैल्यू धीरे धीरे बढ़ती है, रिवर्स करंट की वैल्यू धीरे धीरे इंक्रीज होती है। लेकिन अगर मैंने क्या किया, अब बाहर से मैंने लाइट इसके ऊपर गिरा दी, तो H nu photons, H nu energy के फोटॉन्स इसके ऊपर गिराए।
जैसे ही डिप्लेशन लेयर के ऊपर एच न्यू एनर्जी के फोटॉन्स गिरेंगे, अगर ये एनर्जी इतनी ज्यादा है, कितनी ज्यादा है, valence band and conduction band के बीच में जो फॉरबिडन एनर्जी गैप है उससे ज्यादा है, तो क्या होगा, तो क्या होगा, तो इलेक्ट्रॉन्स वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जंप कर जाएँगे, या हम ये बोल सकते हैं कि कुछ बॉन्ड्स टूट जाएँगे। बॉन्ड्स टूटेंगे तो चार्ज कैरियर्स बढ़ जाएँगे, चार्ज कैरियर्स बढ़ेंगे तो करंट की वैल्यू पहले से ज्यादा हो जाएगी। तो हम क्या देख पाएँगे कि अगर मैं I one intensity की लाइट इसके ऊपर गिराता हूं तो पहले से करंट क्या होगा, रिवर्स करंट पहले से ज्यादा होगा। तो हमें कुछ फिर ऐसा सा ग्राफ मिलेगा, ऐसा सा ग्राफ मिलेगा। और ब्रेकडाउन वोल्टेज तक तो पहुंचना ही नहीं, तो ब्रेकडाउन वाला मैंने डॉटेड लाइन से बनाया कि वो ग्राफ हम अचीव नहीं करेंगे, लेकिन अगर अचीव करते तो कुछ ऐसा सा बनता। वो अचीव नहीं करना है क्योंकि फिर फोटो डायोड खराब हो जाएगा, दोबारा हम यूज ही नहीं कर पाएंगे इसको, तो रीयूज भी तो बार बार करना है ना। तो रिवर्स ब्रेकडाउन वोल्टेज तक हमने नहीं पहुंचना, उससे कम वोल्टेज ही लगानी है। अगर मैं क्या करूं, ये जो लाइट इसके ऊपर गिरी है इसकी इंटेंसिटी और बढ़ा दूं, अगर इसकी इंटेंसिटी और बढ़ा दूंगा तो ज्यादा फोटॉन्स इसके ऊपर गिरने लग जाएंगे, क्योंकि इंटेंसिटी का मतलब क्या होता है, number of photons per unit area per unit time. मतलब यूनिट एरिया पर एक सेकंड में कितने फोटॉन्स गिरे हैं, वही तो इंटेंसिटी होती है। अगर लाइट की इंटेंसिटी मैं और बढ़ा दूंगा तो फोटॉन्स और बढ़ जाएंगे, फोटॉन्स और बढ़ जाएंगे तो और ज्यादा बॉन्ड्स टूट पाएंगे, और ज्यादा चार्ज कैरियर्स बढ़ पाएंगे, बन पाएंगे, तो करंट की वैल्यू पहले से भी ज्यादा हो जाएगी। तो रिवर्स करंट की वैल्यू पहले से भी ज्यादा चलने लगी, देखो रिवर्स करंट की वैल्यू पहले से भी ज्यादा चलने लगी। तो इस तरह से हमें लाइट की जो इंटेंसिटी है उसका हमें अंदाजा हो रहा है कि जितनी इंटेंसिटी ज्यादा होगी रिवर्स करंट की वैल्यू उतनी ही ज्यादा होगी। तो और हमको पता है कि अगर ये वैल्यू चेंज हुई, पहले ये करंट था, लाइट गिरी तो करंट की वैल्यू ये होगी, तो हमें पता लग जाएगा कि इसका मतलब अब, अ, जो फोटो डायोड है उसके ऊपर लाइट गिर रही है। तो इस तरह से लाइट की प्रेजेंस का हम पता लगा सकते हैं, लाइट की इंटेंसिटी का पता लगा सकते हैं। तो फोटो डायोड कौन सा डायोड है? फोटो डायोड एक स्पेशल डायोड है जो लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में बदल सकता है, एंड इसका यूज हम लाइट का आइडेंटिफिकेशन एंड लाइट की इंटेंसिटी मेजरमेंट में करते हैं, एंड ये हमेशा रिवर्स बायस में यूज करते हैं। तो ये सारी बातें उसकी डेफिनेशन में आएंगी, फिर उसका सिंबल, फिर डायग्राम, फिर जो वर्किंग बताई है वो, और फिर ये ग्राफ। तो ये अपना फोटो डायोड कंप्लीट हुआ, ठीक है, इंटेंसिटी बढ़ने से। और वो ऐसे भी पूछ सकता है, ये ग्राफ दे देगा, ग्राफ देने के बाद पूछ लेगा, ये नहीं देगा, बोलेगा कि कौन सी इंटेंसिटी ज्यादा है, तो आप बोलोगे क्योंकि रिवर्स करंट I to के केस में ज्यादा है तो आई टू इंटेंसिटी सबसे ज्यादा है, I one उससे कम है, और तीसरी तो जीरो इंटेंसिटी वाला ग्राफ है दे रखा है। तो ऐसे ही उल्टा भी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है? वो क्या कर सकता है कि फोटो डायोड का सिंबल भी पूछ सकता है तो सिंबल भी बनाना मैंने आपको सिखा दिया। तो अब फोटो डायोड हो गया, फोटो डायोड के यूजेस पूछ लेगा। यूजेस पहला यूज तो मैंने बता ही दिया कि लाइट की जो इंटेंसिटी मेजरमेंट में और डिटेक्शन में, और दूसरा इसका यूज आप क्या बोल सकते हो कि जो लाइट ऑपरेटेड स्विचेस होते हैं उनमें भी फोटो डायोड यूज करते हैं, लाइट ऑपरेटेड स्विचेस में, इन लाइट ऑपरेटेड स्विचेस। तो ये सेकंड यूज हो गया इसका, ठीक है। अब नेक्स्ट में हम क्या करेंगे, एलईडी को और सोलर सेल को यूज करेंगे। इसके अलावा देखो एक, एक डेफिनेशन आ जाती है। डेफिनेशन क्या आ जाती है कि डेफिनेशन होती है फोटो कंडक्टिविटी एंड ये डिवाइसेस को क्या बोलते हैं अपने, हाँ ये डेफिनेशन आ जाती है कि फोटोनिक डिवाइसेस कौन सी होती हैं एंड फोटो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस कौन सी होती हैं, मतलब दोनों एक ही है, फोटोनिक डिवाइसेस और फोटो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस कौन सी होती है। तो वो डिवाइसेस जिनकी कंडक्टिविटी फोटोन्स गिराने पे इंक्रीज हो जाती है उन डिवाइसेस को अपने फोटोनिक डिवाइसेस कहते हैं और इस कंडक्टिविटी को फोटो कंडक्टिविटी कहते हैं और इस इफेक्ट को फोटो कंडक्टिंग इफेक्ट कहते हैं। जैसे ये फोटो डायोड हो गया, इसके ऊपर जब लाइट के फोटोन्स गिराएं इसकी कंडक्टिविटी इंक्रीज होगी, तो ये फोटोनिक डिवाइस का एक टाइप हो गया। और दूसरा अपना सोलर सेल होगा, एलईडी होगा, वो तो हम देखेंगे, ठीक है, वो हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। सोलर सेल भी फोटोनिक डिवाइस ही होती है, उसके ऊपर भी लाइट गिराएंगे हम। एलईडी तो लाइट बना के देगी, वोल्ट है।